तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी अच्छे ही होंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं technical गौरव और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आज किसी को नई वीडियो में आपके अपने YouTube channel technical GR पे। तो दोस्तों देखिए, आप जो यहाँ पर ये वीडियो में फ़ोन देख पा रहे हैं, दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको इस फ़ोन की कंपनी का नाम और इसका मॉडल बता देना चाहता हूँ कि आखिर ये किस कंपनी का और क्या इसका मॉडल है। तो दोस्तों देखिए, ये जो फ़ोन है ये सैमसंग का है, इस कंपनी यानी सैमसंग है और इसका मॉडल मैं आपको बता दूँ ये है सैमसंग जे एट, ठीक है। और दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि यदि आपके पास कभी भी कोई डैमेज folder आपके पास आता है और सैमसंग का जे एट मोबाइल है तो आप किस तरीके से इस सैमसंग के जे एट मोबाइल का जो folder है उसे चेंज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आज के इस वीडियो में आपको सैमसंग जे एट मोबाइल का folder change करने का तरीका आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों देखिए, मैं आपको सबसे पहले एक बात और समझा दूँ कि और भी काफ़ी सारी कंपनी के फ़ोन ऐसे हैं जिनका आप folder change भी करते होगे, लेकिन दोस्तों उनका folder एक तरीके से चेंज करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, लेकिन इसका यानी कि जो सैमसंग का जे एट है इसका भी folder change करना इतना आसान नहीं है, इसे अलग ही तरीके से चेंज किया जाता है। तो दोस्तों आप किस तरीके से इस जे एट फ़ोन का folder change कर पाएंगे उस सभी की जानकारी आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप के अंत तक वॉच करना, जिससे कि आप अच्छे से समझ सकें। और यदि कभी भी आपके पास ऐसा फ़ोन folder change होने के लिए आए तो आप आसानी से बिना डरे और बिना किसी भी प्रॉब्लम के इस फ़ोन का folder change कर सकें। तो दोस्तों किस तरीके से folder change करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि हमारे आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आखिर किस तरीके से इसका folder change किया जाता है।
तो देखिए इस सैमसंग जे एट का folder change जो किया जाता है ना, यानी कि इसको खोला भी जाता है, वो अलग ही तरीका है इसका। तो दोस्तों देखिए मैं आपको बता दूं, यदि आपके पास कभी भी किसी भी अदर कंपनी के फ़ोन का folder change होने के लिए आता है तो आप उसे आसानी से फ़ोन को खोल भी लेते हैं और आसानी से उसका folder change कर देते हैं, ठीक है। देखिए उनमें आपने देखा होगा, उनमें आपको यहाँ पर स्क्रू वगैरह लगे मिल जाते हैं या फिर यहाँ से उन्हें आप आसानी से ओपन कर सकते हैं, ठीक है। जबकि इस सैमसंग जे एट में ऐसा नहीं है, आप इसे आसानी से नहीं खोल सकते हो और ना ही आपको इस फ़ोन के अंदर आसानी से कुछ इस तरह के स्क्रू लगे मिलेंगे जिन्हें आप ऐसे ही खोल लें, ठीक है। फ़ोन को किस तरीके से खोला जाता है मैं आपको बता दूं। कभी भी यदि आप इस सैमसंग के जे एट मोबाइल को खोलेंगे तो आपको इसमें स्क्रू देखने के लिए यहाँ पर तो मिलेंगे नहीं, स्क्रू इसके अंदर हैं, वो खोल ले होंगे तभी आप इसको रिपेयर करेंगे। लेकिन किस तरीके से खोलेंगे मैं आपको बता दूँ। देखिए दोस्तों ये और सभी फ़ोनों की तरह ओपन नहीं होता, नहीं खुलता है। इस फ़ोन को आप तभी खोल पाएंगे जब पहले आप इस फ़ोन का folder हटा लेंगे यहाँ से फ़ोन से, ठीक है। अभी देखिए मैं तो इसमें हालांकि folder change करने का तरीका ही बताऊंगा, लेकिन आपको बता दूं कभी भी आपके पास ये फ़ोन रिपेयर होने के लिए भी आए तो आपको पहले इस फ़ोन का जो folder है ना ये यहाँ से हटाना होगा। उसके बाद इसके नीचे आपको स्क्रू लगे मिलेंगे, तब आप उन स्क्रू खोलने के बाद इसका जो पीसीबी यानी बोर्ड है उसे बाहर निकाल करके तब रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे तो इस वीडियो में folder change करना बताना है। देखिए किस तरीके से चेंज करेंगे folder को मैं आपको बता दूं। सो फाइनल दोस्तों, यदि कभी भी आपके पास ये Samsung Galaxy J eight phone का folder change होने के लिए किस तरीके से करेंगे, देखिए यदि आपके पास जब ये फ़ोन आए और इसका जो folder है वो एकदम यदि सही हो, कहीं से भी क्रैक ना हो, टूटा हुआ ना हो, और उसका आपको सिर्फ गिलास या टच ही चेंज करना है, तब दोस्तों आप सेपरेटर मशीन को यूज़ करना, जिससे कि आप आसानी से बिना तोड़े इस folder को यहाँ से रिमूव कर सकें सेपरेटर मशीन पर रख के, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, यदि कभी भी आपके पास इस कंडीशन में फ़ोन आए ये रिपेयर होने के लिए, यानी कि folder change होने के लिए, या फिर आप folder change ना करें कि मान लीजिएगा उसकी जो डिस्प्ले है ये तो सही है और ऊपर जो टच है या फिर गिलास है ये क्रैक है, आपको सिर्फ ये गिलास ही चेंज करना है या फिर इसका टच ही चेंज करना है, डिस्प्ले सही है, तब आप जो तरीका आपको बताने वाला हूँ उस तरीके से इसे ना हटाएं, वरना ये टूट जाएगा। यदि आपके फ़ोन का डिस्प्ले सही है और यदि आप सिर्फ टच या फिर ये टच गिलास ही चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तों आप सेपरेटर मशीन का यूज़ करें, सेपरेटर मशीन पे इसे रखें, तब इस folder को यहाँ से हटाएं, जिससे कि आपका डिस्प्ले ना टूटे और उसके बाद आप आसानी से उसकी टच या फिर टच गिलास को चेंज कर सकें, ठीक है। और यदि इस कंडीशन में आपके पास फ़ोन आता है जिस कंडीशन में ये है कि इसका सारा folder एकदम क्रैक है, टूटा हुआ है, एकदम ख़त्म folder है, तो मुझे तो इसमें नया ही folder लगाना है, तो उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके लिए तो आपको सीधा अपना ओपनर ले लेना है और ओपनर लेके आपको ओपनर से इस तरीके से folder को हटाना है, ठीक है। देखिए हालांकि मैंने इसे पहले हटा लिया है, मैं आपको समझा रहा हूँ किस तरीके से आपको हटाना है, क्योंकि दोस्तों मैंने इस तरीके से क्यों हटाया, क्योंकि मेरा folder बिल्कुल डैमेज है। यदि मेरी एलसीडी यानी डिस्प्ले सही होती तो मैं यहाँ पर सेपरेटर मशीन का यूज़ करता तो इसे आसानी से निकालता, साबुत निकालता, क्रैक ना होने देता, क्योंकि दोस्तों मैं उस पर फिर टच या फिर टच ग्लास लगा करके चालू कर देता। लेकिन जब मेरी यहाँ पर एलसीडी भी क्रैक है और यहाँ पर टच भी ख़राब है, मुझे पूरा folder ही डालना है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसे इस तरीके से हटाया, ठीक है। अभी हटाने के बाद आपको करना क्या है, देखिए आपको यहाँ पर इसका पत्ता कनेक्ट मिलेगा, ठीक है, डिस्प्ले वाला। देखिए जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो आप प्यार से धीरे से इस पत्ते को यहाँ से रिमूव कर लेना, ठीक है। इसे रिमूव करने के बाद यदि आपके पास ये फ़ोन रिपेयर होने के लिए आया है तो आपको देखिए यहाँ पर सभी स्क्रू लगे मिल जाएंगे, आप इन्हें खोल सकते हैं। उसके बाद पीसीबी को बाहर निकाल करके फ़ोन को रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। और यदि folder ही चेंज करना है तो folder रिमूव करने के बाद आपको यहाँ पर से क्लीन करना होता है। क्लीन मतलब यहाँ से देखिए, यहाँ पर जो पहले ग्लू या गम लगी होती है ना, आपको उसे सर्जिकल ब्लेड से या फिर ओपनर से या फिर एक मशीन भी आती है इसे रिमूव करने वाली, उसकी सहायता से इस तरीके से यहाँ से इसे क्लीन कर लेना। जो भी इस पर पुरानी जो ग्लू है वो लगी हुई है, आप उसे सभी को यहाँ से हटा देना, ठीक है। जब आप उसे हटा देंगे, सभी को यहाँ से रिमूव कर देंगे तो ये क्लीन हो जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर सभी में चारों तरफ ग्लू लगा देना है, ठीक है। देखिए जैसे कि मैं यहाँ पर अब लगाने वाला हूँ, ग्लू लगाना है, उसके बाद आपको यहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों कैमरे को बचाना है, यहाँ पर कैमरे पर ग्लू नहीं आना चाहिए, ठीक है। स्पीकर और कैमरा आप यहाँ से बचा देंगे। उसके बाद आप ग्लू चारों तरफ इस तरीके से लगा देंगे, ठीक है।
ये देखिए हमने यहाँ पर, ये देखिए हमने यहाँ पर इसमें ग्लू लगा दिया है चारों तरफ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है, अब आपको इस पर folder लगाना है, ठीक है। आपने अपना जो भी folder आप लेकर के आए हैं उसको लेना है folder को, और folder लेने के बाद आपको यहाँ से बहुत ही सावधानी से देखिए डिस्प्ले का पत्ता है, आपको इसे यहाँ पर कनेक्ट सावधानी से कर देना है, ठीक है। अभी कनेक्ट करने के बाद आपको सिंपली ज़्यादा कुछ नहीं करना है, करना है इसे फिक्स इस तरीके से यहाँ पर रखना है folder को, ठीक है। folder को रखना है यहाँ पर, ठीक है। अभी हमने रख दिया। अब रखने के बाद आपको करना क्या है, देखिए या तो आपके पास रबड़ बैंड यानी छल्ले हो रबड़ के तो आप उन्हें लगा देंगे, वरना आपके पास लेमिनेशन का रोल होगा, आप इस तरह की जो पट्टियाँ हैं वो काट लेंगे और काटने के बाद आप इसके चारों तरफ इस तरीके से देखिए मैं आपको लगा करके दिखा दूँ, आप इस तरीके से इसे थोड़ा टाइट करके और folder को टेप कर देंगे, इस तरीके से चिपका देंगे, ठीक है। और आपको लगभग इसे लगभग चार पाँच घंटे के आसपास ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद आप ये टेप रिमूव कर सकते हैं। जब आप चार पाँच घंटे लगा रहने देंगे तो आपका जो ग्लू आपने लगाया है, बॉन्ड जो लगाया है ना, वो सूख करके और फिक्स हो जाएगा और आपका folder अच्छे से चिपक जाएगा। तो दोस्तों देखिए मेरे पास ये वाइट टेप था बड़ा वाला, मैंने उसको लगा करके इस folder को फिक्स कर दिया है। देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। अब चलिए इस फ़ोन को ऑन करके देखते हैं कि हमारा folder आता है या फिर नहीं आता। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा folder कंप्लीट लग भी चुका है और folder आ भी चुका है। अब देखिए लगभग चार पाँच घंटे के बाद मैं जो टेप है इसे यहाँ से रिमूव कर दूंगा, तब तक मेरा folder सेट हो जाएगा, प्रॉपर चिपक जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ से रिमूव कर दूंगा। तो दोस्तों आप इसी तरीके से Samsung Galaxy J8 mobile के folder को चेंज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे समझ गए होंगे। तो मिलते हैं फिर से ऐसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।